ट्विंकल खन्ना भले ही फिल्मी दुनिया से दूर हो चुकी हूँ लेकिन अपनी राइटिंग स्किल्स के चलते हमेशा सुर्ख्यों में रही उन्होंने नौन फिक्षनल किताब भी लिखी खास बात है कि जिस दिन उनका जनम दिन होता है उसी दिन उनके पिता और बॉलिवूड के सुपरस्टार राजिश खन्ना के बर्दे एनिवर्सरी भी होती है ट्विंकल की अपने पापा राजिश के साथ खास बॉन्डिंग थी कुछ समय पहले उन्होंने एक इंटर्विव में अपने और पिता से जुड़ा एक किस्सा शियर किया था जिसके बाद उन्हें अपने पापा की पॉपुलरिटी का एहसास हुआ था जी हाँ, राजिश खन्ना बॉलिवूड के एक मश्वूर स्टार थे लेकिन ट्विंकल बच्पन से इस बात से बिलकुल अंजान थी उन्हें पहली बार अपने पिता की पॉपुलरिटी का पता तब चला था जब उनके घर पर गिफ्ट्स के तौर पर कई किताबे वा अन्य चीजे आया करती थी उस वक्ट ट्विंकल को लगता था कि इतना सब कुछ उनके लिए घर में आता है लेकिन फिर एक दिन उन्हें पता चला कि ये तोफे उनके नहीं बलकि पापा राजेश के लिए आते हैं तब उन्हें एहसास हुआ कि उनके पिता कितने बड़े स्टार है वही बात अक्षय के साथ उनकी रिलेशन की करें तो वो भी काफे स्ट्रॉंग है ट्विंकल की लव स्टोरी तो सब ही जानते हैं लेकिन उनकी लव स्टोरी से जुड़े ऐसे कई किस्ते हैं जिनसे लोग आज भी अंजान है तो चलिए करवाते हैं आपको उन दिल्चस्प किस्से से रूबरू कहा जाता है कि फिल्म मेला के फ्लॉप हो जाने के बाद ट्विंकल खन्ना ने अक्षय कुमार से शादी कर ली थी क्या आपको मालूम है कि ट्विंकल खना ने अक्षय कुमार से दो बार सगाई की थी जबकि उस समय डिम्पल कपाडिया ने उन्हें अक्षय से शादी करने के लिए भी मना कर दिया था दर असल जब अक्षय ने ट्विंकल को शादी के लिए प्रपोस किया तब उनकी फिल्म मेला रिलीज हुई थी तब उन्होंने अक्षय के सामने शर्त रखी थी कि अगर उनकी ये फिल्म फ्लॉप हो गई तो वो अक्षय से शादी कर लेंगी मगर नहीं हुई तो नहीं करेंगी यहां किस्मत ने अक्षय के साथ दिया और फिल्म फ्लॉप हो गई जिसके बाद ट्विंकल ने उन्हें शादी के लिए हाँ भी बोल दिया मगर जब दोनों मिया बीवी शादी के लिए तैयार हुए वोई ट्विंकल की मा डिम्पल बीच में रुकावट बनकर खड़ी हो गई दरसल उसी वक्षय गे यानि समलाइंग एक है जिसके बाद उन्होंने शादी के लिए एक शर्त रखी कि अक्षय और उनकी बेटी को शादी से पहले एक साल तक लिवन रिलेशन में रहना होगा उसके बाद वो अपना फैसला सुनाएंगी फाइनली साल भर के बाद दोनों की शादी हो गई एक इंटर्वियू में ट्विंकल ने बताया थे कि जब उन्होंने अक्षय को डेट करना शुरू किया तब वो एक लंबे रिलेशन्शिप से बाहर निकली थी और जिसकी गम से निकलने के लिए वो किसी का सहारा चाहती थी इसलिए ट्विंकल ने अक्षय को सिर्फ 15 दिनों के लिए अपना बॉइफ्रेंड बनाया था मगर ये 15 दिनों का रिलेशन कब उनके लिए जन्मों का रिलेशन बन गया उन्हें पता ही नहीं चला मगर कहते हैं ना कि किसी सक्सेस लव स्टोरी के पीच एक शक्स ऐसा भी होता है जिसकी वच्छे कभी ना कभी रिष्टे में दरार आने लगती है ऐसा ही एक वाक के अक्षय के साथ भी हुआ दरसल शादी से पहले तो अक्षय के कई अफेर्स रहे लेकिन अपनी इसी आदस ते वो शादी के बाद भी बाज नहीं आये और प्रियंका चोपड़ा के प्यार में पड़ गए खबरों की माने तो प्रियंका और अक्षय का अफेर्स फिल्म के सेट से शुरू हुआ जब प्रियंका ने अक्षय में दिल्चस्पी दिखाने शुरू की तो एक्टर ने ये मौका अपने हाथ से जाने नहीं दिया ओन स्क्रीन के साथ साथ आफ स्क्रीन भी दोनों का रोमेंस चारी रहा धीरे धीरे दोनों के अफेर की खबरें मीडिया में आने लगी और अक्षय के पतनी ट्विंकल खनना तक ये बात पहुँचने में देर नहीं लगी जब ट्विंकल को इस बात की भनक लगी तो वो गुसे में अक्षय के पास ही पहुँच गई और शूटिंग के सेट पर पूरी टीम के सामने ही उन्होंने अक्षय को थपड़ जड़ दिया इसके बाद अक्षय ने एलान कर दिया कि वो भविश्य में प्रियंका चोपड़ा के साथ कोई फिल्म नहीं करेंगे उसके बाद से ही दोनों अपनी मेरेड लाइफ को खुशी खुशी एंजोई कर रही हैं और स्टॉंग बॉंडिंग भी सेट करते हैं आपको ट्विंकल अक्षय के लव स्टोरी के बारे में क्या कहना है हमें कॉमेंट बॉक्स में बताना ना भूले